हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका GK with Azeem YouTube channel में। दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक होगा वो होगा न्यूमेरिकल ग्रुप डी का जो न्यूमेरिकल है वो भी नवंबर का, नवंबर वाला जो है ये पार्ट वन होगा पहला, तो जिसमें नवंबर वन में मैं कुछ सवालों को लिया हूँ, ठीक है। और जो रिपीटेड हैं यानी जो सितंबर अक्टूबर में जो सवाल आए हुए हैं उन सवालों को मैं हटा दिया हूँ। ये कई बार जो रिपीट करने से एक ही सवाल को कई बार लगाने से कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को करिएगा लाइक और सब्सक्राइब, और वीडियो अच्छा लगे तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करिएगा। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। और इसका पीडीएफ आपको मेरे ये टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगा, वहाँ पे आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। और न्यूमेरिकल का अगर आपको हल प्रश्न पत्र चाहिए, अगर आप चाहते हैं कि आपको मिल जाए पूरा, तो इसका ई बुक जो है, इसका ई बुक का डिस्क्रिप्शन में दिया गया लिंक, वहाँ से जाके आप इसे डाउनलोड कर लें, वहाँ पे फ्री मिलेगा, चैप्टर वाइज है। और ये पहला भाग है, दूसरा भाग मैं जल्द ले आऊँगा, ठीक है। तो इसको आप लोग देखें। तो करते हैं शुरू। बारह ग्राम ऑक्सीजन में मोल होते हैं, देखिए बारह ग्राम, तो समझिए बत्तीस ग्राम ऑक्सीजन में होगा एक मोल, एक मोल होगा, इसलिए एक ग्राम में, इसलिए एक ग्राम में कितना होगा, एक बटा में बत्तीस मोल, इसलिए बारह ग्राम दिया हुआ है ना पे, बारह ग्राम में, इसलिए बारह ग्राम में एक बटा में बत्तीस गुणे बारह, ये बराबर होगा, ये होगा तीन बटा में आठ। भाग दे देंगे तो आएगा इसका मान दशमलव जीरो तीन सात पाँच। भाग दे देंगे इसको इतना, तीन चौके तीन चौके चार तीन बारह, ये तीन बार जाएगा, आइए चार आठ बत्तीस हो जाएगा, तो ये आएगा मान, इतना मोल होंगे। तो इसका ऑप्शन जो होगा वो देख लीजिए, ये point three seven five, point three seven five है यहाँ पे कहीं पे, पॉइंट थ्री, देखिए ये सी वाला सही होगा इसका। अगला सवाल, और आप चैनल पे मेरे चैनल को आप लाइक एंड सब्सक्राइब करें ज़रूर। दूसरा सवाल, दस केजी का पिंड चार मीटर की ऊंचाई से गिरता है तो उस पर लगने वाले गुरुत्वाकर्षण गुरुत्वाकर्षण बल द्वारा किया गया कार्य की गणना कीजिए। यानी एक चार मीटर ऊंचाई से कोई एक एक पिंड है, ये चार मीटर ऊंचाई है, मान लीजिए इसकी ऊंचाई कितनी है, चार मीटर, इसकी ऊंचाई चार मीटर है, और यहाँ से एक पिंड को को, को गिराया जाता है, तो गिरने में किया गया कार्य, कार्य वही होगा जो यहाँ पे स्थिर स्थित था, यही स्थितिज ऊर्जा यहाँ जब नीचे आएगी तो वही किया गया कार्य होगा। तो इसके लिए सीधा सीधा आप इस सवाल को आ, लगाएंगे आप कैसे, तो सीधा लगाना है आपको कि E बराबर यानी स्थितिज ऊर्जा एम जी एच, जब ये नीचे आएगा तो इतना ही कार्य होगा, यानी किया गया कार्य क्या होगा, स्थितिज ऊर्जा के बराबर होगा। तो E बराबर क्या होगा, एम जी एच, तो एम का मान दिया है जी, इसका एच का मान दिया हुआ है दस, अरे जी का मान, और एच का मान दिया है चार, तो कितना हो जाएगा चार सौ, चार सौ ये जूल होगा। ये इसका ऑप्शन जो होगा वो एक ए होगा, इसका ऑप्शन सही, चार सौ जूल। इसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा हल के साथ भी, और इसका हल प्रश्न पत्र भी आपको ई बुक मिल जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि इन सब सारे सवालों का आपको मिल जाए तो हल किया कराया तो आप जाइए और ई बुक दिया है डाउनलोड वहाँ से कर लीजिए और उसको पढ़िए। उस पर चैप्टर वाइज सारे सवाल हल कराए गए हैं ग्रुप डी के लिए। दशमलव छः मोल हाइड्रोजन में परमाणु परमाणु का द्रव्यमान कितना होगा, तो समझिए इसमें दशमलव छः मोल, मान लीजिए दशमलव छः मोल हाइड्रोजन में परमाणु दिया हुआ है तो ये परमाणु लिखेंगे, अणु दिया होता तो एच टू होता, तो द्रव्यमान कितना होगा, ठीक है। तो एक मोल एक मोल में एक ग्राम हो, होगा, क्या होगा हाइड्रोजन के, हाइड्रोजन के एक मोल अणु होंगे तो वो एक ग्राम होगा। अगर ये चीज़ आपको समझ में नहीं आ रही है तो आप मोल वाला चैप्टर जाके देखिए, तभी आपको ये समझ में आएगा, नहीं तो ये समझ में नहीं आएगा। तो डिस्क्रिप्शन में मैंने उसका लिंक भी दिया है मोल कॉन्सेप्ट पे, आप उसे जब देखेंगे तो आपको ये सारे सवाल एकदम बिल्कुल आसान समझ में आएंगे, इसमें कुछ भी नहीं है। मैंने उसको तीन भाग में बनाया है, जिसमें दो भाग मैंने पढ़ाया है और एक भाग जो होगा उसमें मैंने न्यूमेरिकल हल भी कराया है। तो एक ग्राम, तो इसीलिए दशमलव छः मोल में कितना होगा, तो कितना होगा एक गुणे दशमलव छः, क्या आ जाएगा ये ग्राम, तो कितना हो जाएगा दशमलव छः ग्राम, सीधा सीधा। इसका ऑप्शन जो होगा वो डी सही होगा। अगला सवाल, मोल पे मैंने सारे सवाल कराए हैं, आप चाहे तो जाकर उसे देखें। किसी माध्यम में तरंग की गति छह सौ मीटर प्रति सेकेंड, यदि उसी माध्यम में किसी बिंदु से एक मिनट में छह सौ तरंग गुजर रही तो तरंग दैर्घ्य क्या होगा। दर नहीं है, तरंग दैर्घ्य है, ये ये तरंग दैर्घ्य है, ठीक है। क्या होगा, तो सबसे बड़ी चीज़ जो दिया है लिख लीजिए। v बराबर, देखिए सूत्र होगा v बराबर n lambda, v बराबर n lambda, सूत्र यही है। जो दिया हुआ है v का मान दिया हुआ है इसमें, देखिए इसमें v का मान दिया है छह सौ, ठीक है, मीटर प्रति सेकेंड। फिर इसमें दिया हुआ है आपका आ, ये मिनट, यानी ये कह रहा है कि ये किसी बिंदु से छह सौ तरंगे, यानी छह सौ तरंगे क्या होती है, यही n दिया हुआ है, कंपन प्रति सेकेंड, हम इसको निकालेंगे तो ये छह सौ बटा में एक मिनट है तो इसको हम क्या कर देंगे, साठ कर देंगे, और ये कट क्या आएगा, ये इससे कट जाएगा, इससे कट जाएगा, कितना आएगा दस हर्ट्ज। ये ये किसी बिंदु से जब तरंगे छह सौ तरंग जब एक मिनट में जा रही है तो एक सेकंड में कितना जाएंगी, भाग दे दिए, यही क्या कहलाता है आवृत्ति। और लैम्डा का मान पूछता है कि उसका तरंग दैर्ध्य क्या होगा। तरंग दैर्ध्य का मतलब एक श्रृंग गर्त यानी एक आवर्त पूरा करने में चली गई दूरी। तो अब क्या होती है, इस तो निकालेंगे अब, तो ये दिया हुआ है सूत्र v बराबर एन लैम्डा, तो लैम्डा बराबर क्या होगा v बटा में एन। इसमें v का मान दे दिया है छः सौ बटा में एन का मान दे दिया है, देखिए रहे हैं आप, ये साठ नहीं दस दिया है, दस दिया है ना, ये इसका मान कितना होगा दस, तो दस, अब दस ये इससे कट जाएगा और कितना आ जाएगा साठ मीटर मीटर। तो ये इसका ऑप्शन जो होगा वो बी सही होगा। अगला सवाल है, पांचवा सवाल है, एक धावक जिसका वसन वजन अस्सी के जी है, एक रेलवे प्लेटफार्म पर साठ सेकेंड में एक मीटर के दस कदम चलता है, शक्ति की गणना कीजिए, यानी P बराबर, जहां G बराबर नौ दशमलव आठ, तो हमको पता है कि P बराबर W बटा में T यानी कार्य बटा में समय होता है। तो यहाँ पे हम सबसे पहले लिखेंगे अस्सी, अरे M बराबर क्या है अस्सी, और उसके बाद हम T देखेंगे, T बराबर कितना दिया है साठ सेकेंड दे दिया है, और और S बराबर यानी चली गई दूरी बराबर कितना है दस गुणे एक मीटर बराबर दस मीटर दे दिया है यहाँ पे। तो सबसे पहले हम कार्य बराबर क्या होता है, W बराबर होता है एफ एस होता है, F into S होता है। तो हमें F भी निकालना होगा, तो F बराबर क्या होता है M into जी बराबर क्या है, M का मान अस्सी गुणे नौ दशमलव आठ, तो इसका मान कितना होगा F F बराबर कितना आ जाएगा मान सात सौ चौरासी, गुणा करेंगे तो आएगा न्यूटन। अब यही क्या है आपका, यही F है, ठीक। अब हम W बराबर लिख सकते हैं F, W बराबर लिख सकते हैं यहाँ सीधा सात सौ चौरासी गुणे दस, यही आपका कितना किया गया कार्य है, और किए गए कार्य में ही अगर हम समय का भाग दे दें तो यही क्या कहलाता है, शक्ति कहलाता है। तो समय कितना दिया है यहाँ साठ, साठ का भाग दे देंगे, ये इससे कट गया कट गया, सब कट के आएगा एक सौ तीस, भाग दे देंगे आप तो छः सात वाट आएगा ये। इसका ऑप्शन जो होगा वो बी वाला सही होगा, इसको आप करके देखिए। अगला सवाल, न्यूमेरिकल के लिए आप ई बुक चाहें तो खरीदें, वहाँ से देख लीजिए, वो मात्र पच्चीस रुपये का है। वो आप उसे खरीदना चाहें तो खरीदें। सारे चैप्टर वाइज है, पहला भाग है, सेकेंड भाग जल्द आएगा। एक इलेक्ट्रिकल हीटर के टर्मिनल के बीच विभवांतर उस समय साठ वोल्ट होता है जब यह स्रोत से चार एम्पियर धारा लेता है। यदि विभवांतर बढ़ाकर एक सौ पैंतीस वोल्ट हो जाए तो हीटर द्वारा ली गई धारा का मान। देखिए कोई भी हीटर होगा तो उसमें बदलेगा नहीं, केवल क्या है, प्रतिरोध, रजिस्टेंस वही रहता है। तो पहला दिया है V बराबर, V बराबर कितना दिया है, साठ दिया है। I बराबर, I बराबर कितना दे दिया है, चार एम्पियर दे दिया है। कह रहा है कि फिर उसके बाद वोल्टेज हम बढ़ा दे रहे हैं एक सौ पैंतीस, तब I का मान क्या होगा। सबसे पहले इस हीटर का हम रजिस्टेंस निकाल लेते हैं। मान लीजिए कोई हीटर है, ऐसे ऐसे इसमें इसमें बिजली बन नहीं जा रहा है इसमें, तो इस तार का जो रजिस्टेंस क्या होगा, नाइक्रोम का होता है तार, तो उस नाइक्रोम के तार में इस, इसका रजिस्टेंस क्या होगा। तो सबसे पहले हम लोग करेंगे क्या कि V बराबर आ, ये सूत्र है हम लोग का, V बराबर I into R. तो V का मान इसमें दे ही दिया है, V का मान दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है साठ बराबर I का मान दे दिया है चार, और रजिस्टेंस का मान हमको निकालना है, इसलिए R बराबर जब भाग दे देंगे इसमें तो R का मान आएगा पंद्रह ओम। ये हीटर का हीटर क्या है, रजिस्टेंस है, ठीक। अब हम ज्ञात क्या हम करना, जब एक सौ पैंतीस वोल्ट हो जाए तो एक तो फिर V बराबर I into R, V का मान है एक सौ पैंतीस बराबर I हमको पता नहीं है, R हमको पंद्रह तो चली गया पता, तो पंद्रह तो लिख देंगे I बराबर, अब भाग दे देंगे एक सौ पैंतीस बटा में पंद्रह, एक सौ पैंतीस बटा में पंद्रह, तो I बराबर आएगा नौ एम्पियर आएगा। ये भाग दे के आप देखिएगा इसे, इसका ऑप्शन जो होगा वो ए सही होगा। पच्चीस केजी के द्रव्यमान के एक वस्तु पाँच मीटर प्रति सेकंड के एक समान वेग से गति कर रही है, वस्तु की गतिज ऊर्जा कितनी होगी। तो m बराबर दे, दे दिया पच्चीस केजी और उसके बाद मीटर प्रति सेकंड v बराबर दे दिया है चार, समान होगा तो गतिज ऊर्जा यानी काइनेटिक एनर्जी क्या होगी, इसकी काइनेटिक एनर्जी तो होगा काइनेटिक एनर्जी यानी गतिज ऊर्जा बराबर हाफ एम we square होता है, तो लिख देंगे एक बटा दो गुणे एम का मान इसमें देखिए दे ही दिया है पच्चीस और वी का मान दे दिया है कितना चार, इसका वर्ग कर देंगे तो आएगा पच्चीस गुणे ये चार चौके सोलह बटा में दो, भाग देंगे सब करेंगे इसमें तो आएगा चार सौ बटा में दो बराबर कितना आ जाएगा दो सौ जूल एनर्जी आएगी।
तो ये था। अगला सवाल इसका होगा, देखिए ये आठ का, आठवां, साठ वाट का एक विद्युत बल्ब प्रतिदिन छः घंटे इस्तेमाल होता है। बल्ब द्वारा एक दिन में प्रयुक्त की गई इकाई यूनिट ऊर्जा की गणना कीजिए। तो यूनिट बराबर होता है वाट घंटा दिन बटा में एक हजार होता है। वाट कितना दिया है साठ, ठीक है, घंटा कितना दिया है छः, दिन दिया है एक, एक हजार का इसमें भाग दे देंगे, कितना आएगा छत्तीस तीन सौ साठ आएगा, बटा में एक हजार आएगा, ये इससे कटेगा, एक इससे कटेगा, आएगा दशमलव तीन छः यूनिट आएगा, ये ये वाला ऑप्शन आएगा, ठीक है। तो इसका ऑप्शन देख लीजिए, ये इसका होगा कौन सा है, इसमें देख लीजिए ऑप्शन जो है ए सही होगा इसका, ठीक है। अगला सवाल नवा, पाँच के वी ए होगा, पाँच के वी कितना होगा, पाँच के वी नहीं पाँच किलो वाट है ये, सॉरी के वी ए नहीं है, पाँच किलो वाट होगा। तो पाँच गुणे एक हज़ार, के का मतलब हज़ार, बराबर बराबर कितना होगा पाँच हज़ार वाट। सिंपल सवाल आया हुआ है ये, अब तक का सबसे आसान सवाल था। दसवां, तीन प्रतिरोध पाँच ओम छः ओम चार ओम श्रेणी क्रम में जोड़े गए हैं। प्रतिरोध तीन है, उनको किस में जोड़ दिया गया है, श्रेणी क्रम, यानी एक ही धारा इसमें होगी, धारा हमेशा एक होगी और इस श्रेणी में होगा। कौन, एक पाँच ओम है, एक छः ओम है, एक चार ओम है। तो श्रेणी क्रम में क्या होता है, आर बराबर R one plus R two plus R three dot dot होता है। तो आर बराबर कितना है, पाँच प्लस छः प्लस चार, कितना हो जाएगा छः चार ये दस पंद्रह, पंद्रह ओम, पंद्रह ओम सी सही होगा, ये ओम ये नहीं होगा, ओम मीटर है। और श्रेणी क्रम और ये समांतर में होता है तो एक बटा आर बराबर एक बटा आर वन प्लस एक बटा are two plus एक बटा आर थ्री डॉट डॉट आता है, ये वाला सूत्र होता है। तो ये कुल दस सवाल थे जो मैं कराया हूँ, फिर अगला मैं लेके आऊँगा और इसका हल प्रश्न पत्र आपको मेरे टेलीग्राम gkwithazim पे मिल जाएगा। तो इसलिए आपसे गुजारिश है कि आप अधिक से अधिक मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और इसको शेयर कीजिए। मिलते हैं फिर हम एक अगले वीडियो में, अब तक के लिए अलविदा, जय हिंद।